Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग Fast PWM मोड और Phase Correct PWM मोड के बीच में क्या बेसिक डिफरेंसेस होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, अब Fast PWM मोड और Phase Correct PWM मोड क्या होते हैं और कैसे हम इसकी प्रोग्रामिंग करते हैं, इसके बारे में मैंने इससे जो प्रीवियस तीन चार वीडियोस हैं उसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया है। सो, अगर आप इस चीज़ को डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप इससे जो प्रीवियस तीन चार वीडियोस हैं उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो Fast PWM मोड में हम लोगों का जो Timer है वो सिंगल स्लोप ऑपरेशन करता है। वहीं आप बात करें Phase Correct PWM मोड की, तो वहां पर हम लोगों का जो Timer है वो डबल स्लोप ऑपरेशन करता है। अब ये सिंगल स्लोप ऑपरेशन क्या है और डबल स्लोप ऑपरेशन क्या है, इस चीज को हम लोग समझ सकते हैं अपने इस डायग्राम से। तो देखिए, हम लोगों का जो Fast PWM मोड है इसमें जो Timer है उसकी इनिशियल वैल्यू जीरो होती है और हर एक क्लॉक पल्स के साथ हम लोगों का जो Timer है वो अपनी वैल्यूज को इंक्रीमेंट करता है। अब जैसे ही ये वैल्यू हम लोगों की मैक्स पहुंचती है या फिर 255 पहुंचती है, वैसे हम लोगों का जो Timer है क्या करता है, वो ओवरफ्लो होता है और अगेन अपनी वैल्यू को ये यहाँ से रिसेट करके जीरो कर देता है। ठीक है, फिर अगेन आपका यहाँ से जीरो से वैल्यू इंक्रीमेंट होनी स्टार्ट होंगी और 255 रीच होंगी। जैसे ये वैल्यू 255 से एक्सीड करती है वैसे अगेन ये जीरो होगा। ठीक है, तो इसमें आप देख पाएंगे हम लोगों का जो स्लोप है वो एक साइड में ही बनता है, इस वजह से हम इसको बोलते हैं सिंगल स्लोप ऑपरेशन। वहीं आप बात करें यहाँ पर Phase Correct PWM मोड की, तो यहाँ पर हम लोगों का जो Timer है उसकी इनिशियल वैल्यू जीरो होती है और इनिशियली यहाँ पर जो ये वैल्यूज होंगी वो इंक्रीमेंट होंगी हर एक क्लॉक पल्स के साथ। और जैसे ही आप लोगों के यहाँ पर Timer काउंटर की वैल्यू 255 हो जाती है, वैसे ही हम लोगों का यहाँ पर जो काउंटिंग का डायरेक्शन है वो चेंज हो जाता है। मतलब कि 255 रीच होने के बाद आपका यहाँ पर जो है डिक्रीमेंट होना स्टार्ट हो जाएगी Timer काउंटर की वैल्यूज। ठीक है, तो और ये कब तक आपकी डिक्रीमेंट होती है, जब तक कि ये वैल्यू आपकी जीरो नहीं हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोगों का जो है यहाँ पर दो अलग अलग स्लोप्स मिलते हैं, इस वजह से हम इसको डबल स्लोप ऑपरेशन बोलते हैं। सो Fast PWM मोड में हम लोग जो यहाँ पर टाइम पीरियड निकालते हैं ये बेसिकली कैलकुलेट किया जाता है बॉटम और मैक्स के बीच का। ठीक है, मतलब कि आपका जो Timer है वो जीरो से स्टार्ट होगा और इसकी वैल्यू 255 तक जाती है। जीरो हम लोगों का बॉटम है और 255 मैक्स है। तो यहाँ पर बॉटम से मैक्स तक रीच होने में हम लोगों के Timer को कितना टाइम लगता है, यही हम लोगों का टाइम पीरियड होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जीरो है, 255 है, तो इसके बीच का जो टाइम पीरियड होता है इसको ही हम लोग अपनी वेव फॉर्म का टाइम पीरियड बोलते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर Fast PWM मोड में अपना वेव का टाइम पीरियड निकालते हैं। वहीं आप बात करें Phase Correct PWM मोड में, तो इसमें जो हम लोग कैलकुलेशन करेंगे वेव फॉर्म के पीरियड की, वो बेसिकली मैक्स टू मैक्स करते हैं। मतलब कि इसमें जो हम लोगों का 255 वैल्यू है और उसके बाद जो नेक्स्ट वाली 255 वैल्यू आने वाली है उसके बीच में कितना टाइम हमको लगता है, उसके थ्रू हम लोग यहाँ पर अपना टोटल टाइम पीरियड निकालते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का 255 है, इसके बाद नेक्स्ट 255 हम लोगों का यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो इस 255 से इस 255 तक रीच होने में हम लोगों के Timer को कितना टाइम लगेगा, इससे ही हम लोग अपना जो है टाइम पीरियड फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। वैसे आप यहाँ पर देख पाएंगे हम लोगों का फर्स्ट पीरियड है, इसके बाद इस 255 से नेक्स्ट 255 कब आएगा उसके बीच का जो टाइम होगा ये हम लोगों का सेकंड पीरियड होगा। सेम ऐसे ही इस 255 से नेक्स्ट 255 कितने देर बाद आएगा, इससे हम लोगों का थर्ड टाइम पीरियड यहाँ पर कैलकुलेट होगा। सो Fast PWM मोड में आपने देखा हम लोगों के Timer की वैल्यू 0 से 255 तक जाती है और इसके बीच में जो टाइम लगता है उससे हम लोगों का टाइम पीरियड निकलता है। सेम ऐसे हम लोगों का जो Phase Correct PWM है इसमें जो काउंटिंग है वो 255 से पहले 0 होगी, फिर 0 से 255 तक होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Phase Correct PWM मोड में लगभग हमको डबल काउंटिंग्स करनी पड़ती हैं। तो डबल अगर आप काउंटिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर डबल टाइम पीरियड भी आपको यहाँ पर मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पॉइंट है कि Phase Correct PWM मोड में हम लोगों का जो यहाँ पर टोटल टाइम पीरियड होता है वो जस्ट डबल होता है Fast PWM मोड के कंपैरिजन में। और आप कह सकते हैं कि जो Fast PWM मोड है इसमें हम लोगों का जो टोटल टाइम पीरियड होता है वो जस्ट हाफ होता है आपके Phase Correct PWM के कंपैरिजन में। अब हम लोगों को पता है कि फ्रीक्वेंसी और टाइम जो है वो एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि Fast PWM मोड में जो भी हम लोगों की वेवफॉर्म जनरेट होती है उसकी फ्रीक्वेंसी जस्ट डबल होती है Phase Correct PWM वेव से। या फिर आप कह सकते हैं कि जो आप लोगों का Phase Correct PWM मोड में हम वेव जनरेट करेंगे उसकी फ्रीक्वेंसी जस्ट हाफ होती है Fast PWM वेव से, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना चाहते हैं तो दोनों के अलग अलग यहाँ पर फॉर्मूलेज हैं, ठीक है। Fast PWM मोड में हम लोग जिस फ्रीक्वेंसी से अपने Timer को रन करते हैं उस फ्रीक्वेंसी को डिवाइड करते हैं प्री स्केलर इंटू 256 से, तो इससे हम लोगों की जो आउटपुट वेवफॉर्म है उसकी फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट हो जाती है। वहीं Phase Correct PWM मोड में हम लोग जिस फ्रीक्वेंसी से Timer को रन करते हैं उसको डिवाइड करते हैं प्री स्केलर इंटू 510 से। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस हम लोगों का यहाँ पर यह है कि जो Fast PWM मोड है इसमें हम लोगों को नॉन सिमेट्रिक आउटपुट मिलता है। वहीं आप बात करें Phase Correct PWM मोड की तो यहाँ पर हम लोगों को सिमेट्रिक आउटपुट मिलता है। अब हम समझते हैं कि यहाँ पर जो सिमेट्रिक आउटपुट है या फिर नॉन सिमेट्रिक आउटपुट है ये एग्जैक्टली होता क्या है। देखिए हम लोगों का जो Fast PWM मोड है इसमें जो हम टाइम पीरियड निकालते हैं वो 0 से 255 के बीच में निकालते हैं। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा मैं ड्रॉ करता हूँ। सपोज कीजिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ही हम लोगों का एक पूरा टाइम पीरियड है।
तो ये हम लोगों का Fast PWM है, ठीक है। वहीं आप बात करें Phase Correct PWM, तो इसमें हम लोग जो पीरियड निकालते हैं 255 से 255 के बीच में निकालेंगे। तो इसको भी मैं यहाँ पर ड्रॉ करता हूँ। सो, सो कुछ इस तरीके से हम लोग यहाँ पर जो है total time period find out करते हैं। अब इसमें अगर आप लोग देखें इस टाइम पीरियड के बीच में हम लोगों का वेव फॉर्म का पैटर्न, तो आप लोगों को यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ें क्लियर होंगी। देखिए हम लोगों का जो Fast PWM मोड है, इसमें जो हम लोगों का स्टार्टिंग का टाइम पीरियड है उसमें जो वेव है ऑन रहती है और जो बाद में का टाइम पीरियड है उसमें ये लो रहती है, ठीक है। अब ये कितने टाइम के लिए ऑन रहेगी और कितने टाइम के लिए ऑफ रहेगी ये बेसिकली डिपेंड करता है आपके OCR की वैल्यू के ऊपर। बट यहाँ पर आप आ, को बस इतना सा ध्यान देना है कि हम लोगों का जो यहाँ पर पल्स ऑन रहेगी वो टाइम पीरियड के स्टार्टिंग वाले पोर्शन में रहेगी और बाद वाले पोर्शन में वो आपकी लो रहती है, ठीक है। सेम ऐसे ही अगर आप लोग यहाँ पर Phase Correct PWM मोड में देखते हैं तो यहाँ पर हम लोगों की जो वेव है वो इनिशियली बहुत छोटे से टाइम पीरियड के लिए लो रहेगी, फिर वो आपकी हाई होती है और उसके बाद फिर से वो लो होती है। तो यहाँ पर जो हम लोगों का वेव में चेंजेस होते हैं वो दो बार होते हैं, ठीक है। पहली चीज तो ये है। अब इस बीच में अगर आप लोग T C N T two की वैल्यू जब जीरो है उसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पर एक लाइन अगर ड्रॉ करते हैं, ठीक है, और इसके बाद अगर आप यहाँ पर इस लाइन के लेफ्ट और राइट में देखेंगे तो आपको यहाँ पर एकदम मिरर इमेज दिखती है, ठीक है। जो यहाँ पर आपके लेफ्ट साइड में होगा उसी का एकदम मिरर आपको यहाँ पर राइट साइड में मिलता है। इसी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक आउटपुट बोलते हैं। वहीं अगर आप बात करें Fast PWM मोड में तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है। यहाँ पर हम लोगों की जो वेव होती है पूरे टाइम पीरियड में सिर्फ एक बार अपने लॉजिक को चेंज करती है और यहाँ पर आप लोगों को कोई भी मिरर इमेज जैसी कोई चीज नहीं मिलती है। इस वजह से हम इसको नॉन सिमेट्रिक आउटपुट बोलते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद अगर आप यहाँ पर ड्यूटी साइकिल फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हम लोगों के दोनों ही मोड्स में यहाँ पर अलग अलग फॉर्मूलेज होते हैं। अगर आप बात करते हैं यहाँ पर Fast PWM मोड में और इसमें अगर आप यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग वेवफॉर्म जनरेट करना चाहते हैं तो उस केस में हम लोगों का जो फॉर्मूला होता है उसमें बेसिकली हम ओ सी आर टू की वैल्यू को वन से इंक्रीमेंट करते हैं और इसको डिवाइड करते हैं 256 से और इसको मल्टीप्लाई फिर करते हैं 100 से, तो हम लोगों के यहाँ पर ड्यूटी साइकिल आती है। वहीं आप बात करें यहाँ पर Phase Correct PWM मोड की, तो यहाँ पर हम लोग डायरेक्टली ओ सी आर टू की वैल्यू को 255 से डिवाइड करते हैं और फिर मल्टीप्लाई करते हैं 100 से, तो वैसे अब हम लोगों की यहाँ पर ड्यूटी साइकिल मिल जाती है। सेम ऐसे आप लोग देख पाएंगे अगर हम लोगों का यहाँ पर इन्वर्टिंग मोड में वेवफॉर्म जनरेट होती है तो उसके भी अलग अलग यहाँ पर फॉर्मूलेज हैं और एक बहुत छोटा सा यहाँ पर डिफरेंस हम लोगों को देखने को मिलता है। सो, ये हम लोगों के बहुत छोटे से डिफरेंसेस हैं fast PWM मोड में और Phase Correct PWM मोड में। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching and जय हिंद, जय भारत।